अब <clears throat> जो बच्चे अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ रहे थे या जितना भी पढ़ा है, मैं एक बार क्वेश्चंस का पहले पैटर्न बता देता हूं पहले, ठीक है। अभी देख ही लिया वैसे हमारा जो पेपर कैसे आएगा, पेपर किस पैटर्न पे आएगा वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे ना पांच क्वेश्चंस आएंगे। क्वेश्चन नंबर वन अभी देखा ही हालांकि, एक क्वेश्चन नंबर टू और एक क्वेश्चन नंबर थ्री और एक क्वेश्चन नंबर फोर और एक question number five. Question number one जो आएगा वो यूनिट नंबर वन से आएगा थ्योरी का, जो कि हम डिस्कस कर भी रहे हैं थ्योरी, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर टू में आपका मिक्स रहेगा, ये आएगा हमारा, या तो आएगा डेप्रीशिएशन यानी प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। कुछ बच्चे पूछते हैं सर ये कौन सा चैप्टर है, सिलेबस में तो है ही नहीं। दूसरा इन्वेंट्री, ठीक है, ये फिक्स है, यही बनना है। क्वेश्चन नंबर थ्री में फाइनल अकाउंट और वर्सेस एनपीओ में चॉइस आएगा। तो मैं सभी को सजेस्ट करता हूं कि फाइनल अकाउंट करिए, एनपीओ को आप स्किप कर सकते हैं बिकॉज ऑफ एनपीओ जनरली थोड़ा टफ हो जाता है बच्चों के लिए। चौथा क्वेश्चन आएगा सर ब्रांच से, और इसके जो और में रहेगा वो भी ब्रांच रहेगा, तो ब्रांच तो छोड़ने का मतलब ही नहीं है। डेप्रीशिएशन के और में भी डेप्रीशिएशन ही आएगा। पांचवा क्वेश्चन आएगा डिपार्टमेंटल और लीज से, तो सर इसमें भी क्वेश्चन छोड़ने का कोई चांस बनता नहीं है आपका, ठीक है ना। कैसा पेपर आएगा। अब सर हमें किस पैटर्न पे पहले क्या करना चाहिए, दो से तीन दिन बचे। सबसे पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप फाइनल अकाउंट करिए। नंबर दो पे आप उठा लीजिए डेप्रीशिएशन, क्योंकि ट्वेल्थ में किया हुआ है, जिसका डेप्रीशिएशन वीक है छोड़ दीजिए। फिर वो बच्चे नंबर दो पे उठा लेंगे ब्रांच, बहुत सिंपल सा है ब्रांच, जो फाइनल क्वेश्चन आएगा ही आएगा। नंबर तीन पे बच्चे फिर आप इन्वेंट्री कर लीजिए, या नंबर दो पे आप इन्वेंट्री भी कर सकते हैं, नंबर तीन पे इन्वेंट्री कर लीजिए जिनका पेपर है। नंबर चार पे आप डेप्रीशिएशन को करना ही पड़ेगा, या फिर आप वहां पे क्या कर सकते हैं, लीज कर सकते हैं। तो कुछ एक चैप्टर है, यूनिट नंबर जो आपका चार है उसमें से आपका चालीस नंबर तक का पेपर आ रहा है, जैसा कि अभी हमने देखा है चालीस नहीं छत्तीस नंबर का पेपर। तो यूनिट नंबर चार काफी इंपॉर्टेंट है, तो आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना। कौन कौन सा चैप्टर सर? ब्रांच नहीं छोड़ना, यू ऑलरेडी पे डला हुआ है, यूट्यूब पे भी डला हुआ है, एप्लीकेशन में भी, लाइव क्लास में डिपार्टमेंट नहीं छोड़ना और लीज नहीं छोड़ना। ये तीनों चैप्टर हमारे बनेंगे थर्टी सिक्स मार्क्स के, इस बात का ध्यान रखना है। इसके बाद एक फाइनल अकाउंट कर लिया सर हमने, फाइनल अकाउंट बनेगा हमारा अठारह नंबर का, तो अठारह चौवन नंबर। तो आप देखो नब्बे में से चौवन नंबर अगर ये चैप्टर भी कर लेते हो ना तो आपका पूरा का पूरा अटेम्प्ट हो जाता है। जिन बच्चों को लगता है कि भैया मैं यूट्यूब पे वीडियो डालूंगा सिस्टमेटिक है तो कोर्स भी ले सकता है, अदरवाइज आप यूट्यूब से कर सकते हो। और जिसने कोर्स ले रखा है उनका तो सारा सिस्टमेटिक डाला हुआ है, लाइव क्लास चली रही है, ठीक है ना।
इसके बाद एक और चैप्टर कर लीजिए, दैट इज इन्वेंट्री। धीरे धीरे बोलोगे सर आपने तो सभी बता दिया, तो ये चैप्टर कुछ ऐसे हैं जो कि बटे हुए हैं, तो इसको आप इजीली जल्दी से ग्रैब करिए, इसके बेसिस पे आपका पेपर आएगा। क्वेश्चंस भी मैंने बता दिए। सर मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरी बता दो जो एफए में है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरी सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं, चार पांच स्टैंडर्ड्स हैं, उसमें से थ्योरी पूछे जाते हैं और प्रिंसिपल और अजम्पशन है जिसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। प्रिंसिपल और अजम्पशन जैसे कि अभी जो हम पढ़ रहे थे वही सारा है, ठीक है ना। तो चलिए आज की क्लास थोड़ी सी लंबी ले ली है मैंने, कल फिर से क्लास रखेंगे, कल मैं सारी थ्योरी कंप्लीट करा दूंगा। अभी आपके पास टाइम है, आप प्रैक्टिकल पे फोकस करिए, कल मैं थ्योरी कराऊंगा, उसके बाद आप थ्योरी को करने के लिए बैठिएगा, ठीक है ना।